हेलो इस्टुडेंट्स आज हम सुरुआत कर रहे हैं एक सब्जेट की जिसका नाम है साइन्स एन्टेक्नोलोजी सब्जेक्ट आपके civil services में बहुत ही महत्वपूर्ण है और इसमें बिल्कुर सिंपल सा सब्जेक्ट है और आप अराम से समझ सकते हैं तो इसमें हम पहला चेप्टर लेंगे information and communication technology तो सबसे पहले हमें इस चीज को देखना पड़ेगा कि यहाँ पे एक सब्द आया है information इस information का मतलब क्या है तो देखें बहुत ही simple मतलब है कि जब किसी raw data को convert कर दिया जाता है meaningful data में तो यह meaningful data है information या सूचना कहलाता है आप देखे कैसे कि जैसे माल लीजे है road data हमारे पास road data यानि होता है कच्चे आंकड़े यानि कि हमारे पास A, B, C, D यह हमारे पास कच्चे आंकड़े हैं इनको लेके हमने कोई नाम बना दिया A, P, P, L, E, Apple यानि save यानि उसका कोई ने कोई अर्थ निकला उसकी कोई ने कोई meaning निकली तो बस वह है आपका हो गया meaningful आकड़ा इसके अलबा होके आपके जिससे नाम है B, O, Y, Boy यानि यह भी क्या यह है परकार से meaning इसकी भी कोई meaning निकली तो यह है परकार के meaningful data हो गया तो इसी type में जब row data को आपके meaningful data में convert करेंगे तो यह meaningful data ही information कहलाता है तो देखिए कैसे वाप onward कर दिया जाता है किसी meaningful data में तो यह meaningful data ही information या सूचना कहलाता है जैसे आप में row data देख लिया है A, B, C, D, कुछ भी इससे हमने एक सब्द बनाया A, W, P, L, E, Apple यानि save, B, O, Y, Boy, Boy यानि लड़का, C, A, T, Kate, Kate यानि Billy तो यह सभी चीज क्या है बस यही तो आपकी meaningful data है यानि कि meaningful data है या इससे का जा सकता है इंदी में अर्थपूर्ण आकड़े और यह अर्थपूर्ण आकड़े ही आपके क्या कहलाते है information कहलाती है पहला point complete हम information तक पहुँच गए है इसके बाद में point रहेगा कि information कितने प्रकार की होती है तो देखिए यह जो information है यह मुख्य तया 5 प्रकार की होती है देखिए 5 प्रकार की कौन कौन सी पहला प्रकार है voice data जैसे कि मैं जो बोल रहा हूँ और आप तक जो आवाज जा रही है वह कौन सा data है वह आपके voice data हो गया clear इसके बाद में रहेगा text data यानि मैंने अपना mobile लिया और mobile में मैंने कुछ type किया और type करके मैंने आपको वो चीज भेज दिये यानि मैंने आपको type किया है और type करे तो वो type जो हो रहा है वह आपका text data यानि की return data है और मेंने आपको SMS के तरूशका आपको भेज दिया यानि मैंने किस data को send किया आपके text data को मैंने आपको send किया, इसके बाद में रहेगा picture data यानि मैंने अपनी एक photo case दी और photo case के मैंने आपको send किया यानि मैंने कौन से data को send किया है picture data को send किया है इसके बाद में रहेगी video clip यानि मैंने 5-10 मिनट की कोई video ले ली video clip लिए और मैंने आपको send किया यानि मैंने video clip send किया बिल्कुल simple इसमें फिर रहेगा animation या 3D data और ये जो data होते हैं बहुत बड़े प्रकार के data होते हैं अब इसमें आपको आप समझ गये होंगे कि सूचना क्या है और सूचना कितने प्रकार की होती है पहला point clear फिर वापस देखना तो वापस देख लिजिए जब raw data को convert कर दिये जाता है किसी meaningful data में तो यह meaningful data ही information क्यालाता है information पांच परकार की हो सकती है एक voice data यानि मैं जो बोल रहा हूँ और आप तक जो पहुंच रहा है वो आपके voice data है test data यानि इसे हम return data भी कहते है मैंने कुछ चीज लिख के आपको send किया यानि मैंने text data को send किया है picture यानि photo catch के send करना यानि मैंने picture data send किया है फिर video clip कुछ time का video animation यानि बहुत बड़ा आपके कहा सकते है बहुत बड़ा video data भी हो सकता है और एक परकार के 3D data भी हो सकता है clear फिर यहां तक पहुंच के सूचना पांच परकार की होगी अब यह पांचों परकार के सूचना जब एक इस्थान से दूसरी एक इस्थान पर पहुंचती है तो इड़ी को सूचना का एक इस्थान से दूसरी इस्थान पर पहुंचना यही कहलाता है communication तो देखिए किस परकार यह कोई भी आपके एक इस्थान है यह दूसरा इस्थान तो सूचनाओं का एक इस्थान से दूसरे इस्थान पर पहुँचना यह कहलाता है कम्यूनिकेशन याने की संचार फिर इसके बाद में देखेंगे कम्यूनिकेशन कितने प्रकार का होता है तो मोटे रूप से देखेंगे तो कम्यूनिकेशन दो परकार का रहेगा एक तो आपके रहेगा कनेक्टिविटी के आधार पे यानि कि यहाँ वायर से जुड़ा हुआ है या फिर वायर से जुड़ा हुआ नहीं है यानि wireless भी हो सकता है और wire based भी हो सकता है फिर आप उधर जाएंगे तब इसमें हम देखेंगे distance के आधार पे तो distance में आपका रहेगा दूरी के आधार पे जैसे कि हम दोना पास में आपस में बात कर रहे हैं यह हो गए आपके near communication और एक हम mobile से बात करते हैं तो mobile से मेंने समझो आपको call किया तो मेंने आपको call किया फिर वह call है mobile में वह जो मेरे जो information जा रही है वह आपकी जाएगी तरंगों में convert हो जाएगी और तरंगों में convert होकर फिर वो उपगरह तक जाएगी और फिर उपगरह में आप तक पहुंचेगी वो एक पूरा सिस्टम में अभी बताऊंगा आपको वह हो जाएगा आपके टेली कम्यूनिकेशन और जो वास्ता में टेली कम्यूनिकेशन है उसी को हम इसके अंतरगत अध्यन करेंगे कम्यूनिकेशन टेक्निलोजी के अंतरगत तो आजया है वापस यहाँ पी सुचना को हमने दो भागों में डिऒएड कर सकते हैं मोटे रूप से एक तो हो सकता आपके connectivity के अधार पे और दूसरा हो सकता है distance के अधार पर distance यानि की दूरी की अधार पर connectivity के आधार पे हम इसे दो भागमें डिवाइड करेंगे एक कोई अगर संचार wire के माध्यम से हो रहा है तो उसे हम कहेंगे wire based clear और दूसरा अगर wire के माध्यम से नहीं हो रहा है तो उसे कहेंगे wireless फिजिसे wire based में किस-किस wire का use करते हैं तो normal simple चीज़ है एक हम copper wire का use कर सकते हैं तो copper wire के माध्यम से अगर संचार हो रहा है तो हम इसे कहेंगे copper wire based दूसरा रहेगा co-axial wire based तीसरा रहेगा आपके optical fiber based तीन टैप यानि की wire यह तीन वायर का use करेंगे हम दूसरा रहेगा wireless और wireless होता है उसमें शामने तह ओपगरह का use किये जाएगा वो भी आगए हम आराम से देछलेंगे ऊपगरह का कि स्टैप में यूज किया जाएगा और इसमें आप खुद जानते हैं इसमें हम ले सकते हैं mobile technology को दूसरा इसमें ले सकते हैं tv technology जैसे कि आप TV टेक्नोलोजी में आप खुद भी जानते हैं कि जैसे आपकी हो गया DTH, Direct to Home Service, तो उपगरस से कोई भी तरंगे है, वह आपके डायेट आएगा उसमें DTH में आएगी, वो DTH से फिर आप प्राप्त करते हैं, वो इसमें और रखा जाएगा, इसमें वाइलेस में रखा जाएगा आपके IP TV, यानि इंटरनेट प्रोटोकोल टेलिवीजन, तो IP TV में, IP TV का भी अध्यनम करेंगे आगे, विस्तार से बताएगे, अभी सिफ सौट में देखिए, कि कनेक्टिविटी के आदार पे, कम्यूनिकेसन को दो भगों में डिवाइड कर सकते हैं, वाय और एक हम जैसे मैंने आपको फोन किया और आप चैनले में बैठे हो, फिर हम दोनों बाते कर रहे हैं, इसे हम कहेंगे टेलिवीजन, नियर कम्यूनिकेसन और टेलिवीजन, तो देखे वास्ता में जो कम्यूनिकेसन टेक्नोलोजी का मतलब है, वह आपके इस से है, यानि कि telecommunication से हैं, क्योंकि near communication तो वैसे भी possible है, जैसे हम दोनों आपस हैं बात कर रहें, यहां बेटे-बेटे, यहने हम क्या करें, near communication करें, तो इसमें किसी प्रकार की कोई technology की जरूत नहीं पढ़ती, तो इसलिए हम technology के अंतरगत नहीं मानेंगे, वास्त में communication Technology से मतलब होता है आपका Telecommunication से clear यहां तक अब हम देखेंगे देखे Telecommunication कैसे होता है तो इसमें हम आगे देखेंगे अब हम आगे यहां तक पहुंच गे आप Telecommunication को आगे बढ़ाएगे मान लीजिए यहां मेरे पास कोई Mobile है और मैंने Mobile ने बोला Hello Hello बोला यानि मैंने Mobile को कौन सा data दिया है मैंने Mobile को Voice data दिया या Voice data दिया अब यहां जो Voice data है यहां Mobile से Convert होगा तरंगों में और मान लीजिए यहां पहुंचा आपके Tower तक यह मान लीजिए Tower है फिर यहां Tower से तरंगे पहुंचेगी आपके Mobile Switching Center तक MSC Mobile Switching Center यहां पर परम स्रेनी के computer लगे होते हैं फिर यह जो तरंगे हैं वहां आपके पहुंचती है उपगरह तक और उपगरह में Transponder लगे होते हैं जो की यह Appling Signal को Catch करते हैं यह उपर जाने वाल सिगनल को Catch करते हैं और फिर उन्हें 1000 गुना आवर्दित करके फिर मोबाइल ने वापस इन तरंगों को Convert किया सूचना में और फिर मोबाइल ने वापस इन तरंगों को Convert किया सूचना में और Convert करते हैं सूचना वोइस डेटा हमारे कानवे सुने दिया Hello यहां से जो Hello बोला गया था वह एक परकार के सूचना थी और Hello क्या है यह एक परकार का सुने दिया Hello यहां तक पहला पॉइंट यह है फिर हम इसमें देखेंगे एक चीज कि यहां पर आपने देखा नाम सुना है उपगरा तो उपगरा के अंदर यह लगे वास माली जी यहां आपके ट्रांस्पॉंडर क्लियर तो एक बार क्युष्टन पूछा गया था सिंपल सा कि भी ट्रांस्पॉंडर क्या है तो बिलकुल यह सिंपल है कि उपगरा में लगे हुए वे इलेक्ट्रोनिक उपकरन जो की अपलिंग सिगनल को रिसीव करते हैं तथा उन्हें हाजारों गु इलेक्ट्रोनिक उपकरनों को ट्रांस्पॉंडर कहते हैं प्याला पॉइंट के लिए फिर यह ट्रांस्पॉंडर कितने प्रकार के होते हैं तो हमारे इंडिया में मुख्यता जो ट्रांस्पॉंडर है वह अभी चार प्रकार के हैं और पांच प्रकार जो कि अमेरिका से ल दूसरा है C-Band Transponder, तीसरा आपका रहेगा X-C-Band Transponder, चोथा रहेगा K-U-Band Transponder, और पाच्चा जो कि अमेरिका में है K-A-Band Transponder. तो यह इंडिया के पास आप ध्यान रगना पहला, दूसरा, तीसरा और चोथा, और इनको आवरती के आधार पे बाटका है, जिनकी आवरती ज्यादा, जितनी अच्छी आवरती उतने अच्छे Transponder मने जाएंगे, वो हम बताएंगे, इसके जस्ट नेक्स्ट वीडियो में ब वेन, मेन, रेन, वेन, इंट्रानेट, एक्स्टानेट और इंट्रनेट, इनके बारे में ध्यान करेंगे, नेक्स्ट वीडियो में